जो काम की शुरूरात नहरु जी ने की थी वो काम पुरा हुआ मेरा आने के बाद बताईगे कितना देश का पैसा बरबात हो गया आप भली बात ही जानते हैं कि आधोनिक इंफ्रासेक्टर के बिना देश का विकास देश वास्यों के जीमंस्तर को सुधारने का प्रयास सफन नहीं हो सकता लेकिन हमने देखा है कि Environment Clearance के नाम पर देश में आधुनिक इंफ्रासेकर के निर्मान को कैसे उल्जाया जाता था आप जिस जगा पे बैटे हैं ना ये एकतान अगर में इस अँदने देखाός और रोकर रखा था आपको जानकर के flesh इस रहानी होगी का भूऊए ये ये इतना बड़ा जलास है देख और आपने इसका सिरान्यास देश आज़ा बाद होने के तुरंद बाद किया गया था सरदारवलों भाई पटेल ने बहुत बड़ी भूमिकाने पाई थी पंडित नहरू ने सिलान्यास किया था लेकिन सारे अरवन नक्सल मैदान में आ गए दुनिया के लोग आ गए अपरचार किया ऐसा यह परियावरन विरोधी है य और बाड बाड उसको रोका गया जो काम की शुरूवात नहरू जी ने की थी वह काम पूरा हुआ मेरा आने के बाद बताईगे कितना देश का पैसा बरबाद हो गया और आज वही एक तानगर परियावरन का तिरसर शेत्र मन गया बदल कितना जूट चलाया था और यह रादितिक समर्थन मिल जाता है कुछ लोगों का साथियों भारत में विकास को रोकने के लिए कि कई ग्लोबल इंस्टिटूशन भी कई फांडेशन भी ऐसे बड़े पसंद आने वाले विश्य पकड़गर के तुफान खड़ा कर देते हैं और हमारे अर्बन निक्सल उसको माथे पर लेकर के नाचते रहते हैं और हमारी हरुकावट आजाती हैं परियावरन की रक्षा के समय में कोई कॉम्प्रोबाइब न करते हुए भी संतुलित रूप से विचार करके हमें ऐसे लोगों की साजीसों को जो वर्ल्वेंग तक को प्रभावित कर देते हैं बड़ यह कि बेवज़ परियावरन का नाम लेकर इज अब लीविंग और इज अब दूइंग बिजनेस के रास्ते में कोई बाधा ना खड़ी करें कैसे बाधा बंती में उदान देता हूं मैं गुजरात में पानी का संकट हमेशा रहता है दस साल में साथ साल अकाल के दीन रते तो हमने च्यक्डेम का बड़ा भियान चलाया हम चाहते देव फोरेश्ट में भी पानी का प्रवंद हो तो हम फोरेश्ट में परवत की जो धलान होती है उस पर छोटे-छोटे एंडे डाइनिंग टेबल जितने छोटे-छोटे-छोटे ताला बनाना बहुत चोटे हो दो फूट गहरे हो और उसके पूरे लेयर बनाते जाना ऐसी हमने सोचा है आप हैरान होंगे एनवार्मेंट मिनिश्ट फोरेश्ट मिनिस्ट्री नहीं मना कर दिया अरे मैंने का भई यह पानी होगा तभी तो तुम्हारा फोरेश्ट बचेगा आखीर कर मैंने उंको का मैं फॉरेश्ट विभाग कोई पैसे देता हूं आप चेकडेम बनाएए पानी बचाइए और जंगलों को ताकत दीजिए तब जाकर करके बिड़ी मुश्किल से मैं वो काम कर पाया था मतलब हम एनवार्मेंट के नाम पर फॉरेश्ट में भी पानी का प्रवन नहीं किये तो काम कैसे चलेगा साथियों हमें याद रखना है कि जितनी तेजी से एनवार्मेंट क्लियरंस मिलेगी उतना ही तेजी से विकास और कॉंप्रोमाइज किये बिना यह हो सकता है मुझे बताए गया है आप सभी राज्जों के लोग बैठे हैं आज की तारीख में एनवार्मेंट क्लियरंस के छे हजार से ज्यादा काप आपके मंत्रालयों में पैंडिंग पड़े हुए हैं इसी तरह फोरेश क्लियरंस के भी करीब करीब साड़े छे हजार प्रोजेक्ट उनकी एप्लिकेशन आपके टेबलों पर लटकी पड़ी हुई है क्या साथियों आज के आधुनी क्यूग में आचा वो भी तिन मेने के बाद क्लियरंस बिलेगा छे तो कारण कुछ और है हमें बिल्कुल पोई पैरामिटर तय करने चाहिए निस्पक्ष भाव से करना चाहिए और परियावरन की रक्षा करते हुए क्लियरंस में देने में गति लानी चाहिए हमने रुकावट नहीं बना चाहिए आप अंदाजा लगा सकते हैं कि पैंडेंसी की वज़र से हमारे पोजे लोगों को फैदा नहीं होता है खर्च भी बढ़ जाता है समस्य बढ़ जाती है हमें कोशिश करने चाहिए पैंडेंसी कम से कम हो और कि क्लिरंस मिले इससे लेकर हमें एक वर्कंवार्मेंट को बदलने की जुरोत हैनों इंवार्मेंट रक्षा इंब बात करते हैं ना क멋 और नहीं मृत्स ने राज में इलक होगा सरा हुआ कि मैं ऐसल मुझे को प्रगंदए अदर लाता हूं और क्षार नाग मिरिदा को टो कोई इसी बात है डीछाते हुए ओर कलचर ऐसा चा है जिसके कमेण हमारे कर रहे हैं और इसलिए मैं आप से आगरह करूँगा, कि हमें सब पुने मिलकर के, चाहे केंद्र हो या राज्य हो या स्थानी स्वराज्य हो, यह डिपार्टमेंट हो और वो डिपार्टमेंट हो मिलकर के काम करेंगे, तो ऐसी कोई रुकावटे नहीं आएगी.